भाईयों और बेनों, जो आज यहाँ ठंड में, सर्दी में सत्यग्रा के लिए आए, आप सब का मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ, और सिर्फ मैं नहीं, देश आपको धन्यवाद करता है। उनका मैं भी यहाँ स्वागत करता हूँ, देश एक आवाज होती है, और आज जो हमने प्रियांबल पढ़ा, सम्विधान पढ़ा, वो हिंदुस्तान की जन्ता की आवाज थी, उस आवाज ने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी और उस आवाज ने अंग्रेजों को हिंदुस्तान से भगाया। प्यार से, शांती से, मगर बिना पीछे हटे। उसी आवाज ने हिंदुस्तान के अर्द्विबस्ता को खड़ा किया, करोनों युवाओं को रोजगार दिया, भाकरन अंगल बनाया, रेलवे लाइने लगाई, एरपॉर्ट बनाए, उस आवाज के बिना हिंदुस्तान नहीं रहेगा। हमारे दुश्मनों ने पूरी कोशिश की, नाम नहीं लेना चाहता हूँ, मगर देश के दुश्मनों ने पूरी कोशिश की, कि इस आवाज को दबाया जाए। देश के दुश्मनों ने पूरी कोशिश की, कि इस देश की उन्नती को नश्ट किया जाए, तोड़ा जाए। देश के दुश्मनों ने पूरी कोशिश की, कि इस देश की शक्ती हमारी अर्ध व्यवस्ता को नश्ट किया जाए। और हिंदुस्तान की आवाज ने लड़ाई लड़ी और दुश्मनों को रोका। अजीब सा दिन है, जो काम देश के दुश्मन नहीं कर पाए, वो काम आज नरेंद्र मोधी पूरे दम लगा के कोशिश करने की, पूरे दम लगा कर कोशिश कर रहे है। हमारी उन्नती नश्ट हो जाए, हमारी उन्नती नश्ट हो जाए, और देश की आवाज शान्त हो जाए, चुप हो जाए। नरेंद्र मोधी जी, जब आप जुडिस ripर दवाब डालते हैं, तो आप देश की आवाज को छोट पहुचाते हैं। जब आप स्ट्यूटन्स पर लाठी चलवाते हैं गोली चलवाते हैं तो आप बेश की आवाज को शांत करने की कोशिश करते हो जब आप हमारे जर्नलिस्ट गहां जो खड़े हैं जब आप इनको दबाते हो इनको दबाते हो तो आप बेश की आवाज को शांत करने की कोशिश कर रहे हो जब आप हिंदुस्तान के करोणों युवाओं से रोजगार चीनते हो नोट बंदी करते हो हिंदुस्तान के उद्योग पतियों को छोटों दुकंदारों को दबाते हो आप देश के आवाज को दबाने की कुछ करते हो नरेंद्र मोदी जी आप कॉंग्रेस पार्टी से नहीं लड़ रहे हो गलत फेहमी में मत रहो ये कॉंग्रेस पार्टी नहीं है ये देश की आवाज है और देश की आवाज के खिलाफ आप खड़े हो और मैं आपको बताना चाहता हूँ और आपके मित्र हमित शाह को बताना चाहता हूँ कि ये आवाज कॉंग्रिस की नहीं है ये आवाज भारत माता की आवाज है और आप ये बात मत भूलो अगर आप इस भारत माता की आवाज के सामने कड़ों रहोगे अगर आप इस भारत माता की आवाज को students को press वालों को judiciary को दबाने की कोशिश करोगे तो भारत माता आपको जबर्दस जवाब देने जवारी है और जहां तक जहां तक कपड़ों की बात है जहां तक कपड़ों की बात है नरेंदर मोधी जी पुरा देश आपको अपने कपड़ों से पहचानता है दो करोड रुपए का सूट हिंदुस्तान की जनता ने नहीं पहना था आपने पहना था ये देश एक है आप देश को जवाब दीजिए आप देश के करोडों स्टूडन्स को जवाब दीजिए आपने हिंदुस्तान की शक्ति को अर्थ व्यवस्ता को रोजगार को क्या किया क्यों नट्स किया आप देश को बताईए कि जहां हमारी 9% ग्रोथ रेट होती थी आज 4% ग्रोथ रेट हो कर दिये आपने आप हिंदुस्तान के स्ट्यूडन्स को युवाओं को बताईए कि आज उनको रोजगार क्यों नहीं मिल रहा है आप रोजगार नहीं दे पाए आप अर्थ व्यवस्ता को चला नहीं पाए इसलिए आप नफरत के पीछे छुप रहे हो इसलिए आप देश को बाटने की कोशिश कर रहे हो नरेंद्र मोदी जी बहार आईए और हिंदुस्तान के युवाओं को बताईए उनको रोजगार क्यों नहीं दे पा रहे हैं आप बहार आईए हिंदुस्तान के छोटे दुकानदारों को बताईए उज्योग पतियों को बताईए युगाओं को बताईए आपने हिंदुस्तान के अर्दरबस्ता के साथ क्या किया आप कुछ नहीं कह पाएंगे आप सिर्फ वे काम कर सकते हो आपको सालों से आपके संगाटन ने सिखाया है और मैं यहां से कह सकता हूं किस काम को करने में आप कोई बहतर नहीं है हिंदुस्तान को कैसे बाटा जाए हिंदुस्तान में नफरत कैसे फैलाए जाए हिंदुस्तान को कैसे तोड़ा जाए यह आपको सालों के लिए सिखाया गया और आप इसमें नमबर वन है और आज ये पूरा देश इस बात को समझ रहा है आज ये देश इस बात को समझ रहा है आज इस देश इस देश के college students, university students सारे के सारे समझ रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जी को सिरफ नफरत फैलानी आती है और कुछ नहीं आता है मगर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस देश की जनता ये भारत माता की आवाज आपको इस देश पर आकरमन नहीं करने देगी आपको इस देश को बातने नहीं देगी ये constitution हर धर्म के व्यक्ति ने बनाया था अमबेटकरजी ने बनाया हिंदू, मुसल्मान, सिख, इसाई सबकी अवाज इस constitution में है और आप इस constitution पर आकरमन नहीं कर सकते हो पुरा हिंदुस्तान आपको रोकेगा आप सबका मैं फिर से धन्यवाद करना चाहता हूँ दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ जो मारे जन्रलिस्ट मित्र हैं यहाँ पर आपका भी मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ क्योंकि आप सच्चाई जानते हो और आप नरेंद्र मोदी के खिलाफ लड़ोगे मैं समझता हूँ कि आप चुप नहीं रहोगे और हम सब चुप नहीं रहेंगे बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार